हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ ठीक होंगे। तो मैं आज आपको सिखाने जा रहा हूँ coding. Coding क्या होती है इसका बेसिक मैं बताने जा रहा हूँ आपको कि आपने यूट्यूब वीडियो में तो देखा होगा कि coding करके लाखों सीखे, लाखों रुपए पैदा करें घर बैठे। लेकिन coding आपको जानना ज़रूरी है कि coding होती क्या है, क्योंकि बहुत से हमारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो ये नहीं जानते हैं कि coding क्या होती है। वो coding का यूज कर रहे हैं लेकिन उनको पता नहीं है coding क्या होती है। तो सिंपल भाषा में आप समझ लीजिए कि जो कंप्यूटर जिस भाषा को समझता है उसको coding कहते हैं। Coding computer की एक वो भाषा है जिसमें कंप्यूटर सारे निर्देश लेता है और सारे फीचर्स उसके जो होते हैं कंप्यूटर के वो coding से ही होते हैं। अब देखिए coding क्या होती है। Coding दोस्तों आपके पास ज़रूर कोई ना कोई स्मार्टफोन तो होगा ही, हर एक के पास स्मार्टफोन होता है, उसमें ऐप चलते हैं, ऐप चलते हैं, वेबसाइट चलती हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं। तो आप ये सोचिए वो क्या है, कैसे बनते हैं। तो ये बनते हैं coding करके, और इसमें बहुत से लोग घर बैठे लाखों कमा रहे हैं। बस सिंपल आपको coding सीखनी है, और अगर आप आज से सीखना शुरू करेंगे तो पंद्रह से बीस दिन में आप अच्छे <clears throat> coding सीख सकते हैं। मोबाइल ऐप, वेबसाइट, गेम्स या फिर सॉफ्टवेयर में किसी भी चीज़ को सीखने के लिए coding की ज़रूरत होगी। पहले आपको प्रोग्रामिंग सीखनी होगी। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का प्रयोग करके प्रोग्राम बनाए जाते हैं। हमारे कंप्यूटर, मोबाइल और वो सभी स्मार्ट डिवाइस हैं जिनको हम यूज करते हैं, उन सभी में प्रोग्रामिंग का उपयोग किया जाता है। एक प्रोग्रामर जो होता है बहुत मेहनत करके प्रोग्राम को बनाता है। वेबसाइट से लेकर सॉफ्टवेयर तक में बिना प्रोग्रामिंग और coding के कुछ भी संभव नहीं है। कंप्यूटर में हमें coding और प्रोग्रामिंग दिखती नहीं है, हमें बस सामने की चीज़ें दिखाई देती हैं। Coding और प्रोग्रामिंग में फ्रंट एंड और बैक एंड होता है, जिससे हम कंप्यूटर और स्मार्टफोन का उपयोग कर पाते हैं। प्रोग्रामिंग की बहुत सारी लैंग्वेज होती है, कोई वेब डेवलपमेंट के लिए तो कोई एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट के लिए, जिसको कि हर व्यक्ति बिना knowledge के नहीं कर सकता है। प्रोग्रामिंग या coding करने के लिए आपको अच्छे से knowledge की ज़रूरत होगी। कुछ coding लैंग्वेज जो ज़्यादा उपयोगी होती हैं, सबसे पहली है c language. ये सबसे पहली लैंग्वेज है दुनिया की, सबसे पुरानी लैंग्वेज है c language. फिर है C plus plus, JavaScript है, एच टी एम एल है, और सी एस एस है, पी एच पी है, M Y S Q L है, java है, डॉट नेट, रूबी, python. अब दोस्तों आपके मन में होगा कि coding coding तो है, लेकिन coding सीखें कैसे? तो देखिए coding दो प्रकार से सीख सकते हैं आप, एक ऑफलाइन coding, एक ऑनलाइन coding. ऑफलाइन coding ये होती है कि बहुत से कंप्यूटर इंस्टीट्यूट होंगे आपके घर के आसपास, आप वहाँ जाएं, वहाँ बता दें भाई हमको c plus plus या सी सिखा दीजिए आप, तो वो आपको सिखाएंगे। और एक होती है ऑनलाइन। ऑनलाइन क्या है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास लैपटॉप है तो आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, आप बहुत सारी वेबसाइट है वहाँ से जाके सीख सकते हैं। तो इस तरह आप अपना बहुत खूबसूरत फ्यूचर बना सकते हैं coding के ज़रिए। ये समझ लीजिए coding में अगर आप मास्टर हो गए वेब डेवलपमेंट में या किसी भी किसी भी स्ट्रीम में, तो आप एज ए फ्रीलांसर घर बैठे लाखों रुपए तक कमा सकते हैं। आपको अंदाज़ा नहीं है आप कितना कमा सकते हैं, लाखों कमा सकते हैं दोस्तों, लाखों। तो दोस्तों आपको ये जानना भी ज़रूरी है कि ये लैंग्वेज जो होती है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कितने प्रकार की होती है। तो ये दो प्रकार की होती हैं, एक लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। और आपकी जो सी है, सी लैंग्वेज है, ये लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है। लो लेवल लैंग्वेज को मशीन निर्भर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी कहा जाता है। कंप्यूटर को इंग्लिश, हिंदी, उर्दू जैसी इंसानी भाषाएं समझ में नहीं आती हैं, इसलिए अगर कंप्यूटर को हम कोई भी इंस्ट्रक्शन देंगे, कोई भी आदेश देंगे, तो हमें बाइनरी लैंग्वेज का उपयोग करना होगा, क्योंकि कंप्यूटर सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज जानता है। बाइनरी लैंग्वेज होती है जीरो और वन, तो ये जीरो वन जो होती है हमारी बाइनरी लैंग्वेज होती है। और दोस्तों दूसरी होती है हाई लेवल लैंग्वेज। अब हाई लेवल लैंग्वेज में ये समझ लीजिए कि ये यूजर फ्रेंडली सॉफ्टवेयर बनाने के लिए हाई लेवल लैंग्वेज को बनाया गया है। हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे हुए प्रोग्राम सीधे मशीन पर रन नहीं हो सकते हैं। हाई लेवल लैंग्वेज के प्रोग्राम रन करने के लिए कंपाइलर या इंटरप्रेटर की आवश्यकता होती है, क्योंकि हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा हुआ प्रोग्राम पहले मशीन लेवल में ट्रांसलेट करना होता है, और हाई लेवल लैंग्वेज का program low level machine language में ट्रांसलेट करने के लिए लेवल मस, वाली मशीन लैंग्वेज जीरो और वन और वन ही समझ आती है। Python, Java, JavaScript, P H P, C plus plus, ये जितनी भी भाषा हैं ये सब हाई लेवल भाषा हैं, मतलब हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं ये। इसलिए आप जब भी शुरुआत करिएगा तो सबसे पहले आपको लो लेवल से शुरुआत करनी है, क्योंकि कोई भी स्टूडेंट होता है वो पहले क्लास वन में पा जाएगा, फिर टू में जाएगा, ना कि वो सीधे फाइव में जाएगा। इसलिए आपको लो लेवल लैंग्वेज जो कि सी है, मैं फिर से बता रहा हूँ, लो लेवल से शुरुआत करनी है। उसमें आपको दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन जो लगेंगे उसमें आप अच्छे से कमांड लाइए, उसके बाद हाई लेवल में जाइएगा। ठीक है दोस्तों, तो कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी है। आपने इतने दिन हो गए, फिर आप पंद्रह दिन से अगर बीस दिन भी लगते हैं तो अच्छे से सीखिए, क्योंकि आप सारी लैंग्वेज मत सीखिए, एक लैंग्वेज सीखिए लेकिन अच्छे से उसमें कमांड होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये c language में आपको सीखना है पहले c language. c language के ऊपर में भी मैं एक बेसिक उसका वीडियो बनाने वाला हूँ दोस्तों, जल्दी
इससे संबंधित बेसिक बताने वाला हूँ। इसलिए आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मेरे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। ओके।
दोस्तों, आपसे एक निवेदन है, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मेरे साथ बने रहिए। मैं ऐसी बढ़िया बढ़िया न्यू बढ़िया बढ़िया आपके लिए टॉपिक लाता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।